आज के इस video में हम बताएंगे कि आपका जो PAN Card है वो Aadhar card से लिंक है या नहीं है, आप उसे कैसे चेक कर सकते हैं। जैसा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग यह सुनिश्चित किया गया है कि आपका PAN Card जो है वह आपके Aadhar card से लिंक होना चाहिए, अदरवाइज़ आपका PAN Card cancel कर दिया जाएगा और फिर आप उसका यूज़ कहीं भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आजकल PAN Card की ज़रूरत आपको सबसे ज़्यादा हो गई है। अगर आप बैंक में किसी भी प्रकार का लेन देन करते हैं या आप जीएसटी आईटीआर फिल करते हैं तो आपका PAN Card आपके Aadhar card से लिंक होना बहुत ही कंपलसरी हो गया है। अभी तो इस टाइम जितने भी लोग Aadhar card के थ्रू PAN Card बनवा रहे हैं उनका तो pan card Aadhaar card already link रहता है, बट अभी कुछ टाइम पहले तक जिन लोगों ने भी PAN Card बनवाया है उनका PAN card Aadhaar card के थ्रू नहीं बनता था। वो वोटर आईडी या अन्य किसी भी डॉक्यूमेंट्स के द्वारा PAN Card बना दिए जाते थे, जिसका यूज़ की लोग सभी जगह करते थे। तो ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा उन्हीं लोगों को होगी जो लोग की Aadhar card से PAN Card नहीं बनवाए हैं। Aadhar card से PAN Card न बनवाने वालों को यह सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो गया है कि वह अपने PAN Card और Aadhar card को चेक कर लें, वह लिंक है या नहीं लिंक है। अगर नहीं लिंक है तो आप उसे जल्द से जल्द लिंक करवा लें। लिंक करने के लिए अभी तो आपको एक हज़ार रुपये तक का ऑनलाइन भुगतान भी करना पड़ता है। इसके पहले यह प्रोसेस फ्री में था, लेकिन अभी लेट हो गया है। जो लोग पहले नहीं करवाए हैं वो अब करवा रहे हैं, उनको एक हज़ार रुपये का भुगतान करवाना पड़ रहा है। तो चलिए हम बताते हैं कि आपको इसके लिए किस वेबसाइट पर जाना है और आपके पास किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होगी, जिससे कि आप खुद से ही घर बैठे अपने मोबाइल से adhar pan link status को चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन या पीसी के सर्च ब्राउज़र में आ जाना है और income tax dot G O V dot in type करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पोर्टल ओपन होकर आ जाएगा। आप ई फिलिंग के पोर्टल पर आ जाएंगे और इसमें आपको सबसे ऊपर क्विक लिंक का एक सेक्शन मिलेगा। इस PAN Card रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शंस दिए होंगे। E verify return, link Aadhaar status, link Aadhaar, income tax return status, verify your PAN, e pay tax, no tax payment status, instant e PAN, authenticate notice, order issue by ITD, know your AO आदि बहुत से भी ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। तो इसमें आपको सिंपली इस लिंक Aadhaar status वाले ऑप्शन पर आ जाना है। आपको इस सेक्शन पर क्लिक करना है और आपके सामने कुछ इस तरह का पोर्टल ओपन होकर आएगा, जिसमें कि सबसे ऊपर लिखा होगा लिंक Aadhaar status और इसमें आपको कुछ डिटेल्स फिल करने होंगे, जिसमें कि आपको अपना पैन नंबर फिल करना है और फिर आपका आधार नंबर फिल करना है। इसमें तो सबसे पहले वाले कॉलम आप अपना दस अंकों का पैन नंबर फिल कर लेंगे और फिर उसके बाद नेक्स्ट आप अपने बारह अंकों का आधार नंबर फिल कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट आपको इस view link in Aadhaar status वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने मैसेज आएगा, अगर आपका PAN card link होगा तो आपके सामने मैसेज आएगा your PAN number is already link to given Aadhaar number. मतलब कि आपका जो पैन नंबर है और ये जो आधार नंबर है यह ऑलरेडी लिंक है। अगर आपका PAN Card और Aadhar card ऑलरेडी लिंक नहीं होता है तो इस कंडीशन में मैसेज आएगा कि आपने जिस पैन नंबर और आधार नंबर डिटेल्स को फिल किया है वह लिंक नहीं है, कृपया आप लिंक आधार वाले ऑप्शन पर जाकर अपने पैन और आधार को लिंक कर लें। तो इस कंडीशन में आपको अपने PAN Card और Aadhar card को लिंक करवाना ज़रूरी होगा, जिसमें कि आपका एक हज़ार रुपये का पेमेंट कटेगा। आधार और पैन को लिंक करने के लिए फिर वापस से आपको इस होम वाले ऑप्शन पर आना है। इसमें क्विक लिंक ऑप्शन में आने के बाद इस लिंक आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने आधार नंबर और पैन नंबर फिल करने का ऑप्शन आएगा। आप वहां से Aadhaar number PAN number fill करके एक हज़ार रुपये का पेमेंट कटा के आधार पैन को लिंक करवा लेंगे, जिसमें कि नॉर्मली 24 घंटे का टाइम लगता है। आपका आधार और पैन दोनों लिंक हो जाता है। उसके बाद फिर आप वापस से लिंक आधार स्टेटस वाले ऑप्शन पर आकर चेक कर लेंगे तो आपका आधार और पैन ऑलरेडी लिंक बताएगा। तो हम अभी आधार और पैन लिंक करने के लिए एक सेपरेटली video बनाने वाले हैं, जिसमें कि हम आपको बता देंगे कि क्या-क्या process है कि आप अपने Aadhar card को PAN Card से लिंक कर सकते हैं। तो इस तरह आप अपने फ़ोन से ही चेक कर सकते हैं कि आपका Aadhar card PAN Card से लिंक है या नहीं लिंक है। तो हम उम्मीद करते हैं कि आज की ये video आपको पसंद आई होगी। इससे आप अच्छी तरीके से अपने आधार और पैन लिंकिंग स्टेटस को चेक कर सकते हैं। अब हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट video में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारे जो भी नए video आएँ वो आप तक पहुंचते रहें। और अगर हमारी ये video आपको पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करिएगा। शुरू से अंत तक हमारा video देखने के लिए धन्यवाद।